भारत और पाकिस्तान के बीच जो कभी नहीं हुआ वो अब होगा। PCB चीफ zaka ashraf का सबसे बड़ा बयान आया सामने। इंडिया और पाकिस्तान के बीच सबको ही पता है कि संबंध जो है वो थोड़े कड़वे हैं, अच्छे संबंध नहीं है, चाहे ऑन फील्ड कह लीजिए चाहे ऑफ फील्ड कह लीजिए, राइवलरी दोनों देशों के बीच चलती ही आ रही है। लेकिन अब खबर ऐसी आ रही है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में Bilateral Series शुरू होने वाली है। अभी तक इंडिया और पाकिस्तान आईसीसी टूर्नामेंट में एक दूसरे से भिड़ते हुए नजर आते थे, लेकिन अब ऐसी बातें बोली जा रही हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच में Bilateral Series का जल्द ही आगाज हो सकता है। और ये किसी और ने नहीं बल्कि PCB के चीफ zaka ashraf ने बोला है। zaka ashraf ने बयान दिया और उसमें उन्होंने बोला है कि Bilateral Series जल्द ही खेली जाएगी और दोनों देशों के बीच में जो रिश्ते हैं वो भी जल्द ही सुलझ सकते हैं। चलिए इस वीडियो में बताते हैं कि क्या कुछ कहा है zaka ashraf ने अपने बयान में। मैं जय शाह से मिला और वो नियमित आधार पर पाकिस्तान बनाम भारत मैच फिर से शुरू करने के लिए तैयार हैं, लेकिन उन्हें अपनी सरकार की मंजूरी की ज़रूरत है। हमें इस साल वहां चुनाव के बाद भारत से कुछ अच्छी खबरों की उम्मीद है। zaka ashraf ने बताया कि जय शाह जो कि BCCI के अध्यक्ष हैं, उनसे zaka ashraf ने मुलाकात करी है और दोनों ने बैठकर बात करी है। और जय शाह ने बोला है कि हम भी चाहते हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच Bilateral Series का आगाज हो, लेकिन अभी फिलहाल जय शाह को गवर्नमेंट से मंजूरी लेनी होगी। अगर मंजूरी मिल जाती है तो ही कहीं पॉसिबल है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में आपको Bilateral Series होती हुई नजर आएगी। हर कोई क्रेजी है भारत और पाकिस्तान के मुकाबले के लिए। जब भी वर्ल्ड कप की बात आती है या asia cup में जब दोनों ही टीमें एक दूसरे से भिड़ती हैं तो हर कोई बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होता है, क्योंकि पाकिस्तान और इंडिया के मैच का क्रेज़ ही इतना ज़्यादा है। और जब इंडिया पाकिस्तान को हरा देती है तो और भी ज़्यादा टीवी की टीआरपी बढ़ जाती है, रेटिंग्स बढ़ जाती है, बहुत ही मज़ा आता है देखने में। लेकिन सारी बात वही है कि आखिर कब शुरू होगी इंडिया और पाकिस्तान के बीच Bilateral Series, क्योंकि साल 2012 में इंडिया और पाकिस्तान के बीच में Bilateral Series खेला गया था लास्ट, जब पाकिस्तान की टीम भारत आई थी दौरे के लिए, उसके बाद से फिर कभी खेला ही नहीं गया Bilateral Series भारत और पाकिस्तान के बीच। लेकिन अब हो सकता है कि zaka ashraf और जय शाह की कोशिशें रंग लाएं और शायद हमें जल्द ही Bilateral Series इंडिया और पाकिस्तान के बीच में होती हुई नजर आए। बाकी आपका इस पूरे मुद्दे पर क्या कहना है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और साथ ही साथ toofan sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।